दोस्तों, आज की वीडियो में हम चौथे, पाँचवें, छठे महीने में गर्भवती महिला में ऐसे कौन से लक्षण दिखाई देते हैं जिससे कि आप एक अंदाज़ा ज़रूर लगा सकते हैं कि आपको लड़का होगा या लड़की होगी। दोस्तों, ये लक्षण बहुत ही सटीक हैं और बहुत ही आसानी से आप पता लगा सकते हैं इन महीनों में, क्योंकि दोस्तों इस महीने में देखिए आपका जो भ्रूण है वो कंप्लीट बन चुका होता है और इन महीनों में अगर आपको ये लक्षण दिखाई देते हैं तो उससे आप काफ़ी हद तक अंदाज़ा ज़रूर लगा सकते हैं। लेकिन दोस्तों आपसे यही कहना चाहेंगे कि कोई भी लक्षण देखिए साइंटिफिकली मतलब बिल्कुल हंड्रेड परसेंट नहीं है, ये सिर्फ जो बड़े बुज़ुर्ग हमारे बताते हैं या फिर जो गर्भवती महिलाओं में जो देखे जाते हैं लक्षण, उन्हीं के आधार पर हम आपको जानकारी देते हैं। और साथ ही देखिए मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस भी इन वीडियो में बताती हूँ, तो आप सिर्फ एंटरटेन के तौर पर ही इन वीडियो को देखा करें। सबसे पहले लक्षण की बात करें तो दोस्तों अगर चौथे पाँचवें महीने से अगर आपका वेट बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है और आप मतलब खाते पीते कम है लेकिन फिर भी अगर आपका वेट बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है तो ये लक्षण भी बेबी बॉय होने का माना जाता है। साथ ही दोस्तों अगर आपको पाँचवें महीने से अगर अपने बच्चे की मूवमेंट आपको फील होने लग गई है, उसकी मूवमेंट अगर आपको राइट की तरफ ज़्यादा फील होती है या नाभि के निचले हिस्से में अगर आपको ज़्यादा उसकी फील होती है और दिन में आप मतलब आठ दस बार उसकी जो मूवमेंट है अगर आप महसूस कर पा रहे हैं तो ये लक्षण भी बेबी बॉय होने का माना जाता है। अगला लक्षण है दोस्तों, अगर चौथे पाँचवें महीने से ही अगर आप ध्यान से देखें, अगर आपको यूरिन की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो गई है, यानी आपको 10-15 मिनट में यूरिन आता है और आपका यूरिन का जो कलर है बहुत ज़्यादा डार्क हो गया है, यानी आप पानी पीते हैं फिर भी आपके यूरिन का जो कलर है मॉर्निंग के टाइम पर बहुत ज़्यादा डार्क येलो में आता है, तो यह लक्षण भी देखिए बेबी बॉय होने का माना जाता है। दोस्तों वहीं पर अगर आपको देखिए पाँचवें महीने से ही अगर आपकी नाभि में अगर आपको बहुत ज़्यादा जैसे खुजली हो रही है या फिर आपकी नाभि बाहर की तरफ दिखाई देने लग गई है, हल्का हल्का आपको लग रहा है कि आपकी नाभि बाहर की तरफ आ रही है, तो ये लक्षण भी देखिए बेबी बॉय होने का माना जाता है। दोस्तों इन्हीं महीनों में अगर आपको अपने ब्रेस्ट में या आपके प्राइवेट पार्ट में या फिर आपके पेट में बहुत ज़्यादा जैसे खुजली हो रही है, खारिश हो रही है, इचिंग हो रही है, तो ये लक्षण भी देखिए बेबी बॉय होने का माना जाता है। दोस्तों अगर इन महीनों में अगर आपको बहुत ज़्यादा मतलब स्ट्रॉन्ग स्मेल आती है छौक से, खाने पीने की चीज़ों से और कई चीज़ों से अगर आपको बहुत ज़्यादा नफ़रत होने लग गई है, यानी आपको बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रही है, तो ये लक्षण भी बेबी बॉय होने का माना जाता है। वहीं पर दोस्तों अगर गर्भवती महिला को मतलब चौथे पाँचवें महीने में अगर जैसे चौक खाने का मन करता है या मिट्टी के दिए जो होते हैं, यानी मिट्टी खाने का मन करता है, आपको बहुत ज़्यादा उत्सुकता आती है खाने का, मतलब बहुत इच्छा होती है, तो ये लक्षण भी देखिए बेबी बॉय होने का माना जाता है।
अगला लक्षण बहुत ही सटीक लक्षण है दोस्तों, और ये हमारे बड़े बुजुर्ग भी बताते हैं और बहुत सारी गर्भवती महिलाओं में देखा गया है। दोस्तों, अगर चौथे पाँचवें महीने से ही अगर आपकी नाभि लाइन बहुत ज़्यादा डार्क हो गई है और वो बिल्कुल सीधी है तो ये लक्षण देखिए बेबी बॉय होने का माना जाता है। तो दोस्तों, ये हमने आपको बताए हैं चौथे पाँचवें महीने में बेबी बॉय होने के लक्षण। इससे आप एक अंदाज़ा ज़रूर लगा सकते हैं, लेकिन कोई भी लक्षण देखिए हंड्रेड परसेंट नहीं होता है। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप सभी।